अध्याय सत्रह, प्राकृतवास, प्राकृतिक आवास, हैबिटेट। 17.1 प्राकृतवास से आशय, मीनिंग ऑफ़ हैबिटेट। हमारे राज्य में जगदलपुर के पास कांगेर नदी के तट पर कुटुमसर गुफा है। इस गुफा की छत व दीवारों से चूना युक्त पानी टपकता है, जिससे छत से लटकती और ज़मीन से उभरती शंकु जैसी विशाल और सुंदर संरचनाएँ बनती हैं। कुटुमसर गुफा आसपास की ज़मीन से लगभग 35 मीटर नीचे व एक किलोमीटर से अधिक लंबी है। गुफा में इतना अंधेरा है कि यदि हाथ में पकड़ी टॉर्च को बंद कर दें तो एक कदम भी आगे चलना मुश्किल हो जाता है। गुफा में ऑक्सीजन की मात्रा बाहर की तुलना में कम है। इन परिस्थितियों के बावजूद यहाँ कई प्रकार के जीव पाए जाते हैं। उदाहरण के लिए चमगादड़, कीड़े मकोड़े, मिलीपीड्स, बैक्टीरिया आदि। कुटुमसर गुफा का तापमान साल भर 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 32 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहता है। यहाँ के पानी का तापमान लगभग 22 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहता है। इसका अर्थ यह है कि गुफा व अंदर के पानी के तापमान में अधिक अंतर नहीं होता। बरसात के मौसम में यहाँ प्रायः बाढ़ आ जाती है। गुफा में मछली की एक ऐसी जाति है जो लगभग अंधी है। इसकी आँखें बहुत ही छोटी है। इसकी लंबाई दो से चार सेंटीमीटर है। स्थानीय लोग इसे कानी मछली कहते हैं। इस मछली की अन्य किस्में पहाड़ी नदियों में पाई जाती हैं। कुटुमसर गुफा में इसकी एक खास किस्म मिलती है। यह यहाँ के गुफाओं में पाए जाने वाले सूक्ष्म जलीय पौधों, जंतुओं जैसे कीड़ों, घोंघों आदि को खाती है। ये मृत जंतु और पौधों को भी खाती है। अतः यह स्केवेंजर या अपमार्जक की भूमिका भी निभाती है। ये मछलियाँ अक्सर मिट्टी के नीचे अपना समय बिताती हैं व पानी में सांस लेती हैं, लेकिन समय-समय पर पानी की सतह पर आकर मुँह में हवा भरती हैं। ये अपना संपूर्ण जीवन काल इसी गुफा में बिताती हैं, यहीं प्रजनन करती हैं और यहीं मर जाती हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कुटुमसर गुफा का पानी इन मछलियों की आबादी का प्राकृतवास है। यहाँ कुटुमसर के गुफाओं की किन विशेषताओं की बात की गई है? यदि बाढ़ के साथ ये कानी मछलियाँ गुफा से बाहर चली जाएँ तो कैसे जीवित रहती होंगी? ये मछलियाँ अन्य मछलियों से कैसे भिन्न हैं? कुटुमसर गुफा में जैविक कारक कानी मछली और अन्य जीव हैं। वहाँ का तापमान, चूनी युक्त दीवारें, पानी और प्रकाश इत्यादि अजैविक कारक हैं। अतः किसी भी पर्यावरण में रहने योग्य सुरक्षित स्थान, तापमान, पानी व हवा इत्यादि वहाँ के अजैविक कारक होते हैं।
तथा वहाँ पर भोजन की उपलब्धता व विभिन्न प्रजातियों की उपस्थिति आदि जैविक कारक होते हैं। किसी भी प्राकृतवास के अजैविक व जैविक कारक वहाँ के जीवों को विभिन्न तरीकों से प्रभावित करते हैं।